विपक्ष वालों का कहना है सरकार की तरफ से लोगों में कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है और सरकार की तरफ से ये बोला जा रहा है कि विपक्ष वाले लोगों में झूठी बात फैलाया रहा है। ये NRC और CAA है क्या, इन इसको समझने के लिए सिर्फ ये पांच सवाल ही काफ़ी है। आज इस पांच सवाल को मैं आपके सामने रखता हूँ। इस पांच सवाल पे अगर आप ध्यान देंगे तो आप समझ जाएंगे कि ये NRC, NPR और CAA है क्या। Hello friends, I am Abdul Sattar और आप देख रहे हैं Science Study media. इस वीडियो को एक बार लाइक कीजिए ताकि यूट्यूब की तरफ से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस वीडियो को फैलाए। मेरा पहला क्वेश्चन यह है कि why N P R not conducting in Assam. Registrar General of India की तरफ से ये बोला गया है कि आसाम में NPR नहीं होगा, क्यों? मैं जानता हूं मेरे सवाल का जवाब नहीं मिलेगा क्योंकि आप जानते हैं कि आसाम में NRC हो गया है। जब NRC हो गया है तो वहां पे NPR का जरूरत क्या है। Question number two, why religiously persecuted word have been removed from Citizenship Amendment Act. B J P की तरफ से ये बोला जाता है कि हम छह कम्युनिटी की religiously persecuted लोगों को नागरिकता देंगे जो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के बांग्लादेश से आए हैं। अगर वहाँ पे रिलीजियसली पार्सिक वहाँ के religiously persecuted लोगों के ही आप नागरिकता देना चाहते हो तो इस religiously persecuted word को, that mean धर्मीय उत्पीड़न वर्ड को आपने सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट से हटाया क्यों? मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि वहाँ पे माइनॉरिटी पर जुल्म होता है या नहीं, मेरा सवाल वो नहीं है। मेरा सवाल यह है कि अगर जुल्म होता है तो इस वर्ड को आपने सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट से हटाया क्यों? Question number three, why B J P rejected Assam N R C. Assam में BJP का गवर्नमेंट है और सुप्रीम कोर्ट की मॉनिटरिंग में आसाम का NRC हुआ है। इसके बावजूद भी आसाम के हेल्थ मिनिस्टर और एजुकेशन मिनिस्टर हिमंत बिश्व शर्मा से की तरफ से ये बोला गया है कि हम इस NRC को नहीं मानते हैं, आसाम में नया NRC लाएंगे, क्यों? Question number four, why a cut off date mentioned as thirty first December two thousand fourteen. अगर आप नागरिकता देना ही चाहते हो रिलीजियस छह कम्युनिटी के religiously persecuted लोगों को, तो सिर्फ टू थाउजेंड फोर्टीन से पहले वाले लोगों को क्यों? उसके बाद में जो लोग religiously persecuted वजह से इंडिया में आए हैं या तो आने वाले हैं, उनको आप क्यों नागरिकता नहीं देंगे? Last question, why this act not applied in inner line permitted area of Assam, Tripura and Meghalaya. ये वर्ड आप लोग जानते हैं, आसाम, मेघालय और त्रिपुरा के जो ट्राइबल एरिया है, इनर लाइन परमिटेड एरिया है, वहाँ पे लागू नहीं होगा। ये एक कैसे एक्ट हो सकता है कि कुछ लोगों के लिए अच्छा और कुछ लोगों के लिए बुरा? ये कैसा एक एक्ट हमारे संविधान में हो सकता है? मेरे इस पांच सवाल का जवाब क्या मुझे मिलेगा?